दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel government jobs Gyan पर।
दोस्तों, इस बार हम आपके लिए Oil India Limited की एक और नई भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। जी हां दोस्तों, Oil India Limited ने एक नया नोटिस जारी कर दिया है, जिसके तहत वे यहां पर बम्पर भर्ती करने जा रहे हैं। 2021 की भर्ती का लेटेस्ट Notification है। आकर्षक सैलरी पैकेज आपको यहां पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। सैलरी की अगर बात करें तो यहां पर आपको 26,600 से 90,000 के बीच में सैलरी आपको आपकी काबिलियत के हिसाब से प्रोवाइड करा दी जाएगी। 12वीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उन सभी कैंडिडेट्स के लिए एक सुनहरा अवसर है जो 12वीं पास करने के बाद इधर उधर अपनी जॉब सर्च कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, 12वीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया की vacancies हैं, सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स भारत के किसी भी राज्य से इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility क्राइटेरिया होना चाहिए, कैसे आप इस भर्ती के ऑफिशियल Notification की Pdf डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। इस वीडियो को अंत तक देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। Oil India Limited के अंतर्गत भर्ती होने जा रही है। पोस्ट का नाम है junior assistant clerk cum computer operator. Number of vacancies various है। सैलरी यहाँ पर आपको 26,600 से 90,000 के बीच में इस पोस्ट के लिए प्रोवाइड करा दी जाएगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो 12वीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने अपनी 12वीं क्लास किसी वेल रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या फिर स्कूल से पास की हो। आयु सीमा की अगर बात करें तो यहाँ पर आपकी आयु सीमा 18 से 30, 33 और 35 साल मैक्सिमम कैटेगरी वाइज रखी गई है। एप्लीकेशन फीस आप यहाँ पर कैटेगरी वाइज ही जमा करा सकते हो, जैसे कि जनरल और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए दो सौ रुपये आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है। वहीं पर एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस, पीडब्ल्यूबीडी और ई एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स के लिए कोई आवेदन शुल्क निर्धारित नहीं किया गया है, बिल्कुल फ्री वे आवेदन कर सकते हैं। ये आवेदन शुल्क आप ऑनलाइन मोड में डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि सीबीटी के आधार पर किया जाएगा। ऑनलाइन आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। ऑल इंडिया में आप कहीं से भी आवेदन कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट है oil dash India dot com. Dates की अगर इस भर्ती की बात करें तो इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन करने की last date 15 अगस्त 2021 है। तो दोस्तों, ये थी Oil India Limited की इस भर्ती की पूरी जानकारी। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती के ऑफिशियल Notification की Pdf को ओपन करके पूरी डिटेल आप उसमें से रीड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये इस भर्ती के ऑफिशियल Notification की Pdf का डायरेक्ट सोर्स लिंक है।
जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल Notification खुल जाएगा। ये इस भर्ती का ऑफिशियल Notification है। यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके रीड कर सकते हो, जैसे कि क्या पोस्ट का कोड है, क्या पोस्ट का नाम है, क्या आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कितनी नंबर ऑफ vacancies है, कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी नंबर ऑफ vacancies है, कितनी सैलरी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। ये पूरी डिटेल यहाँ पर आपको वन बाय वन करके इस एडवर्टाइजमेंट में प्रोवाइड कराई गई है, जो कि आप यहाँ से रीड कर सकते हो। पूरी डिटेल यहाँ से रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए लिंक भी आपको हमारी वेबसाइट के इसी पेज पर प्रोवाइड कराया गया है। जी हाँ दोस्तों, ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए Apply Online का डायरेक्ट सोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए ऑनलाइन पोर्टल खुल जाएगा। ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए Oil India Limited का ऑनलाइन पोर्टल है। यहाँ से आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पर आपको रजिस्टर नाउ लिंक पर जाकर अपना सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद लॉगिन करना है और एप्लीकेशन फॉर्म को भरकर last date से पहले पहले सबमिट कर देना होगा। दोस्तों, एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय आपको अपनी पूरी डिटेल एक्यूरेट वे में फिलअप करानी होगी, अदरवाइज आपका एप्लीकेशन फॉर्म कैंसिल कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम डेली बेसिस पर आपके लिए ऐसी ही बिग गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।